Welcome to jungle story. दूर कहीं एक जंगल था जिसमें एक विशाल पहाड़ था, नदी थी और कई सारे जानवर रहते थे। पहाड़ काफी बड़ा और बंजर था, उस पर सिर्फ बर्फ और पत्थर थे। नदी काफी सुंदर थी, सबको जीवन देती थी। जहां जाती हरियाली फैलाती। सभी जानवर उसके साथ खुश थे और उसकी तारीफ करते थे और दूसरी तरफ पहाड़ को चिढ़ाते थे, मजाक बनाते थे कि वह बंजर है, उस पे जीवन नहीं है, वो किसी काम का नहीं है, जिससे पहाड़ काफी दुखी रहता था। एक दिन भारी वर्षा के बादल जंगल में आते हैं और बहुत सारी बरसात जंगल में गिरती है, जिससे नदी में बाढ़ आती है और वह सभी जंगल में फैल जाती है, सब कुछ बहाकर ले जाना चाहती है। जंगल के सारे जानवर नदी में फंस जाते हैं, मदद की गुहार लगाते हैं। फिर शेर जो जंगल का राजा होता है, वो सभी जानवरों को लेकर पहाड़ के पास जाता है और उससे विनती करता है कि उन्हें माफ कर दे और उन्हें पहाड़ पर आने दे, जिससे उनकी जान बच सके और वे नदी में नहीं डूबे। पहाड़ यह बड़े दिल वाला होता है और वह सभी जानवरों को माफ कर देता है। सारे जानवर हिरण, भालू, चीता, शेर, गाय, बैल, खरगोश, भेड़िए पहाड़ पर चढ़ना शुरू करते हैं और तब तक नीचे नहीं आते जब तक नदी का पानी कम नहीं हो जाता है। उसके बाद सभी जानवर और पहाड़ दोस्त हो जाते हैं। सभी जानवर मिलकर पहाड़ का शुक्रिया करते हैं कि उसके वजह से उनकी जान बच सकी। फिर पहाड़ काफी खुश रहने लगता है, उस पर घास उग जाती है, क्योंकि अब सारा जंगल पहाड़ का दोस्त हो गया है। इस कहानी से हमें यह सीख मिलती है कि कभी भी किसी की कमियों के लिए उसे बुरा नहीं कहना चाहिए। क्या पता उसके पास क्या ताकत हो।